हेलो सभी दोस्तों को नमस्कार, मैं PRAMOD KUMAR आज फिर आप लोगों के साथ एक नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो इस समय बहुत ही चर्चा में है। तो ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। टॉपिक का नाम है paddy dwarfing, धान का बौनापन। panjab hariyana प्रांतों में किसानों की भी बहुत ज़्यादा शिकायत मिली कि जो हमने सबसे पहले धान बोया था उसमें जो है उसके पौधे बड़े छोटे हो जा रहे थे। तो इस गुत्थी को सुलझाने के लिए panjab के वैज्ञानिक, panjab कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक और आईसीआर की कुछ टीम गई और वहाँ पर 24 सैंपल, 24 खेतों से 24 सैंपल ली और उनकी जांच किया। उसके बाद पता चला इसमें तो एक virus है जिसकी वजह से ये जो है पौधे जो है बौने हो रहे हैं। ये अगेती फसलों में, अगेती फसलों में इस प्रकार की बीमारी हो रही। जो फसल, जो धान की अगेती प्रजातियां हैं उनमें ऐसी दिक्कत आ रही है। तो उसी समस्या को उन वैज्ञानिकों ने निपटाया है। तो चलिए उसके बारे में हम आपको बताते हैं। चीनी virus धान की फसल को बौना बना रहा है। चीन में मिला था S R V S D V Fiji virus का जीन है जो पहली बार 2008 में चीन में मिला था। ये जो S R V S D V virus है वो 2008 में सबसे पहले china में मिला था। इसकी पुष्टि तीन तरह की जांच के बाद हुई है। इसमें पहली जांच है पौधों को इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोपी से, फिर RT PCR और रियल टाइम क्वांटिटेटिव PCR जांच के नतीजों के बाद वैज्ञानिक इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि यह virus तत्व पहुंचाने वाले ऊतकों को प्रभावित करता है। इनके जो है वैज्ञानिकों ने यहाँ से 24 सैंपल लिए और तीन तरीके से उनकी जांच की। पहला एक तो इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोपी से, फिर RT PCR से, फिर रियल टाइम क्वांटिटी PCR से, RT Q P C R के जरिए। उससे यह निष्कर्ष निकला है कि जो धान में पोषक तत्व पहुंचाने वाले पौधे ऊतक होते हैं उनको जो ये है S R V S D V virus जो है प्रभावित करता है, जिससे कि पौधे ये बौने रह जाते हैं। आई ए आर आई के निदेशक डॉक्टर ए के सिंह का कहना है कि खेतों में मिलने वाला कीड़ा जिसकी पीठ सफ़ेद रंग की होती है ये virus का वाहक है। जो धान के खेतों में सफ़ेद रंग का कीड़ा मिलता है वो इस virus का वाहक है। इसके पौधों में यह virus मिला है, लेकिन बीज के भीतर इसके मिलने के कोई साक्ष्य नहीं है। और ये भी निदेशक जी बता रहे हैं कि पौधों में तो यह देखा गया है, लेकिन जो है धान के बीज में इसके मिलने के कोई सबूत नहीं है। तो इस बीमारी के इससे पहले कहाँ कहाँ लक्षण मिले हैं और कितना नुकसान हुआ उसके बारे में बताया जा रहा है। 2010 में इस virus से फैली बीमारी से तेरह प्रांतों में, चीन में जो है ये 2010 में फैली थी, तेरह लाख हेक्टेयर धान की फसल बर्बाद हुई थी तथा 2012 में सात लाख हेक्टेयर फसल बर्बाद हो गई थी china में। इसी तरह वर्ष 2010 में वियतनाम में उनतीस प्रांतों में लमसम साठ हज़ार हेक्टेयर तथा 2005 में पाँच लाख हेक्टेयर लगी धान की फसल खराब हो गई थी। और इस समय क्यों चर्चा में, हाल ही में hariyana के सोनीपत, पानीपत, करनाल, कुरुक्षेत्र, अंबाला और यमुनानगर में 24 खेतों में अध्ययन के बाद virus की पुष्टि हुई। virus की पुष्टि हुई, यहाँ पर 20 प्रतिशत तक फसल प्रभावित हुई है। तो जैसा कि इसमें बताया जा रहा है कि अभी हाल ही में जो अपने panjab और hariyana के कुछ क्षेत्र हैं उनमें 24 खेतों में सैंपल लिए गए और 24 सैंपल भरे गए, उनकी जांच की गई तो उससे पता चला कि ये virus जो है बहुत ही घातक है और यहाँ की फसलों को 20 प्रतिशत तक प्रभावित कर रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी हमारे वैज्ञानिकों की उपलब्धि है क्योंकि ये गुत्थी सुलझा लिया है। तो जैसा कि सभी दोस्तों को पता है, हम पिछले वीडियो से एक प्रश्न डिस्कस करते हैं जिसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना रहता है। तो आज का प्रश्न है, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना कब प्रारंभ हुई थी? ये आपको बताना है कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना किस वर्ष 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20 किस वर्ष प्रारंभ हुई थी, वो वर्ष आपको बताना है। तो देखते हैं इस प्रश्न का सबसे पहले कौन जवाब देता है। और ये पढ़ाई आपको अच्छी लगती है तो हमारे channel PRAMOD KUMAR only for study vision को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, इसमें ज़रा सा भी कंजूसी ना करें। तो देखते हैं इसे सबसे पहले कौन लाइक शेयर सब्सक्राइब करता है। तो पूरा वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।